चलिए शिक्षा के बाद महंगाई की बात करते हैं। नए महीने की शुरुआत महंगाई के झटके के साथ हुई। एलपीजी सिलेंडर और महंगा हो गया है। आज एक सितंबर से गैर सब्सिडी घरेलू एलपीजी सिलेंडर की कीमत पच्चीस रुपए बढ़ा दी गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चले, इस बढ़ोतरी के बाद अब दिल्ली में लगभग चौदह किलो वाला जो सिलेंडर है एलपीजी का, उसका दाम बढ़ाकर आठ सौ चौरासी दशमलव पचास, माफ करिएगा, आठ सौ चौरासी रुपये पचास पैसे कर दिया गया है। इससे पहले 18 अगस्त को सिलेंडर का दाम 25 रुपये बढ़ा था। इससे पहले 1 जुलाई को रसोई गैस की कीमतों में पच्चीस रुपये पचास पैसे की बढ़ोतरी की गई थी। अब 14 किलो का वाला सिलेंडर जो है एलपीजी का, उसे दिल्ली में, दिल्ली और मुंबई में आठ सौ चौरासी रुपये और पाँच पैसे और कलकत्ता में नौ सौ ग्यारह रुपये और चेन्नई में नौ सौ रुपये पाँच पैसे में बिकेगा। घरेलू एलपीजी सिलेंडर ही नहीं बल्कि 19 किलो वाला कॉमर्शियल सिलेंडर भी महंगा हो गया है। दिल्ली में कॉमर्शियल सिलेंडर एक हज़ार छह सौ अट्ठारह रुपये की जगह अब एक हज़ार छह सौ तिरानवे रुपये में बिकेगा। एक जनवरी से लेकर आज तक इन आठ महीनों में सिलेंडर की कीमतों में एक सौ नब्बे रुपये की बढ़ोतरी की गई है। तेल कंपनियां हर महीने एलपीजी सिलेंडर के दाम की समीक्षा करती है, उसके बाद कीमत बढ़ाने या घटाने पर। तो डेंगू और वायरल फीवर फिरोजाबाद में अपना कहर बरपा रहा था। आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चले, इसके कारण बीते एक हफ्ते में 40 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और मृतकों में बच्चों की संख्या सबसे ज्यादा थी। डेंगू के कारण यहां लगभग 32 बच्चों ने दम तोड़ दिया है। आज भी जिले में दो बच्चों की मौत हो चुकी है। गंभीरता को देखते हुए सीएम योगी आदित्यनाथ ने सोमवार को फिरोजाबाद जिले के अस्पताल का दौरा किया था। हालांकि सीएम योगी के दौरे के बावजूद सरकारी मेडिकल कॉलेज में भारी लापरवाही देखने को मिल रही है। सौ शैया वार्ड में 200 से ज्यादा मरीज भर्ती हैं, लेकिन डॉक्टर मरीजों को देखने तक नहीं आ रहे। परिजनों ने डॉक्टरों पर लापरवाही के आरोप लगाए हैं। परिजनों का कहना है कि डॉक्टर चार-चार घंटे तक मरीजों को देखने नहीं आ रहे। कई मरीजों का आरोप है कि रात के समय डॉक्टर बच्चों को देखने नहीं आते। यहाँ तक कि इसमें कुछ बच्चे ऐसे भी थे जिनसे मुख्यमंत्री ने खुद बात की थी और उन्हें अच्छे इलाज का आश्वासन भी दिया था, लेकिन बच्चों के माता-पिता का कहना है कि इसमें सुनवाई नहीं हो रही। तो उत्तर प्रदेश के उन्नाव में जिला विकास समन्वय और निगरानी समिति बैठक की अध्यक्षता उन्नाव से बीजेपी सांसद Sakshi Maharaj ने की। बैठक के बाद मीडिया से बात करते हुए बीजेपी सांसद Sakshi Maharaj ने बीएसपी और एसपी पर तगड़ा हमला बोला। बीजेपी सांसद Sakshi Maharaj ने एसपी की यात्रा पर बोलते हुए कहा, उनकी पार्टी स्वतंत्र है। अखिलेश यादव साइकिल यात्रा निकाले, तीर्थ यात्रा निकाले, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। बीजेपी सांसद ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी लोकप्रिय पार्टी है। पीएम नरेंद्र मोदी और सीएम योगी आदित्यनाथ हैं। बीजेपी सांसद Sakshi Maharaj ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी आज से ज्यादा भारी बहुमत से जीतेगी। वहीं बीजेपी सांसद Sakshi Maharaj ने मुलायम सिंह यादव और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह की मुलाकात पर बोलते हुए कहा है कि बीजेपी सबसे बड़ी लोकतांत्रिक पार्टी है, समाजवादी पार्टी नहीं है। बीजेपी सांसद Sakshi Maharaj ने कहा कि जब कोई बीमार होगा हम देखने जाएंगे। सांसद Sakshi Maharaj ने स्वतंत्र देव सिंह की तारीफ करते हुए कहा है कि स्वतंत्र देव सिंह जी ने बहुत अच्छा काम किया है जो मुलायम सिंह जी को देखने गए। एसपी पर हमला बोलते हुए सांसद Sakshi Maharaj ने कहा, अखिलेश यादव थोड़ी ना है जो कल्याण सिंह जी दुनिया से चले गए और उनकी शव पर वो फूलमाला चढ़ाने भी नहीं पहुंचे। तो राजधानी दिल्ली में तेज आवाज में गाने सुनना एक शख्स को महंगा पड़ चुका है। आपको बता चले, पड़ोसी ने चाकू से हमला कर दिया उस पर। इसके बाद इसे गंभीर हालातों में अस्पताल में भर्ती कराया गया। दिल्ली पुलिस के मुताबिक यह पूरा मामला कोटला मुबारकपुर थाना इलाके में हुआ, जहां महेंद्र नाम एक शख्स तेज आवाज में गाने चलाकर घर में सुन रहा था कि तभी पड़ोसी ने आकर उसके घर की बिजली की तार काट दी। इसके बाद आपको बताते चले, दोनों में गाली गलौज होने लगा, झगड़ा होने लगा और इसके बाद पड़ोसी ने उस पर हमला बोल दिया। दिल्ली पुलिस के मुताबिक झगड़े के दौरान आरोपी विजयदशमी विजयदास ने अपने पड़ोसी महेंद्र के ऊपर चाकू से हमला कर दिया। चाकू महेंद्र की छाती पर जाकर सीधे लगा और उसे गंभीर हालातों में अस्पताल में भर्ती कराया गया। पुलिस ने आरोपी विजय दास को गिरफ्तार कर लिया।